नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन Abhi Abhi. केंद्रीय मंत्री परिषद में व्यापक फेरबदल के बाद अब बीजेपी संगठन में भी बदलाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। इसी क्रम में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने रविवार को पार्टी के राष्ट्रीय सचिवों के साथ बैठक की। उन्होंने संगठन की गतिविधियों और पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों की तैयारियों की समीक्षा की। बाद में सभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बुलावे पर उनके आवास पर पहुंचे और उन्हें वस्तु स्थिति से अवगत कराया गया। सूत्रों के अनुसार पार्टी सचिवों के साथ बैठक में नड्डा ने संगठन की गतिविधियों के साथ साथ कोविड टीकाकरण अभियान पर भी चर्चा की। हालांकि करीब एक घंटे तक चली इस बैठक के दौरान चर्चा का केंद्र वो पांच राज्य रहे जहां अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इनमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर शामिल हैं। बता दें, उत्तर प्रदेश समेत चार राज्यों में बीजेपी की सरकार है, वहीं पंजाब में कांग्रेस सत्ता में है। देश में आज पेट्रोल की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हुआ है। आज पेट्रोल 28 पैसे महंगा हो गया, जिसके बाद राजधानी दिल्ली में आज एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ एक रुपए के पार पहुंच गई है। हालांकि आज डीजल 16 पैसे सस्ता हुआ है। दिल्ली में अब तक एक लीटर पेट्रोल एक सौ एक रुपये तो तेईस पैसे है और एक लीटर डीजल नवासी रुपये छिहत्तर पैसे में मिल रहा है। शनिवार को पेट्रोल की कीमतों में 35 पैसे की बढ़ोतरी की गई थी। देश के सभी महानगरों में पेट्रोल की कीमतें अब सौ रुपये प्रति लीटर को पार कर चुकी हैं। जिन पंद्रह राज्यों में पेट्रोल सौ का आंकड़ा पार कर चुका है, उनमें राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटक, जम्मू और कश्मीर, ओडिशा, केरल, बिहार, पंजाब, लद्दाख, सिक्किम और दिल्ली शामिल हैं। अधिकारियों ने कहा कि अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतों में मजबूती जारी रही तो ईंधन की कीमतों में और वृद्धि हो सकती है। ईंधन की कीमतों में अब तक 40 दिनों की वृद्धि हुई है और 1 मई से 35 दिनों तक अपरिवर्तित बनी हुई है। केरल और महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी नहीं आने से केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय हैरान और परेशान है। देश के अन्य राज्यों में कोरोना की दूसरी लहर जिस तरह से तेजी से फैल रही है, उसी गति से कम भी होती चली गई। इन दोनों राज्यों में पिछले तीन हफ्तों से नए केस आठ हजार से पंद्रह हजार प्रतिदिन के बीच बने हुए हैं। इस मूल वजह, इसकी मूल वजह का पता लगाने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय अब इन दोनों ही राज्यों में वैज्ञानिक अध्ययन कराने पर विचार कर रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि पूरे देश में प्रतिदिन कोरोना के नए मामलों में बावन फीसदी से ज्यादा केरल और महाराष्ट्र से आ रहे हैं। यही नहीं, कोरोना की वजह से हर रोज होने वाले मौतों में भी लगभग आधी महाराष्ट्र में हो रही है। पूरे देश में कोरोना संक्रमण दर में काफी गिरावट दर्ज की गई है। देश में छियासठ जिलों में से ही दस फीसद से ज्यादा संक्रमण दर रही है। इनमें से केरल और संख्या आठ और महाराष्ट्र में दो जिले शामिल हैं।
अलकायदा से जुड़े दो आतंकवादियों के रविवार को लखनऊ में पकड़े जाने के बाद से खलबली मची हुई है। ADG law and order Prashant Kumar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनके खतरनाक इरादों का खुलासा कर दिया है। एडीजी ने बताया कि आतंकी मिनहाज अहमद और मसरुद्दीन ने 15 अगस्त से पहले लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के आधा दर्जन शहरों को दहलाने की साजिश रची थी। प्रशांत कुमार के साथ ही IG ATS doctor GS Goswami ने बताया कि आतंकी मिनहाज और मसरुद्दीन ने लखनऊ में ही प्रेशर कुकर बम की खेप तैयार करने के साथ ही 15 अगस्त से पहले लखनऊ, वाराणसी, प्रयागराज, आगरा, मेरठ, बरेली और अयोध्या को दहलाने की योजना बना ली थी। इन दोनों आतंकवादियों का कानपुर कनेक्शन भी सामने आया है। प्रशांत कुमार ने बताया कि दोनों आतंकवादी अंसार गजवातुल हिंद से जुड़े हुए हैं। इनके टारगेट पर उत्तर प्रदेश के सभी बड़े धार्मिक नगर थे। ये लोग मानव बम बनाकर ब्लास्ट करने की तैयारी में थे। देश की राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई हिस्सों में मानसून की देरी से गर्मी और उमस के बेहाल लोग हैं। इसी बीच आज मानसून के दिल्ली पहुंचने की उम्मीद जताई गई है। मौसम विभाग ने सोमवार सुबह से तेज बारिश का अनुमान जताया था। हालांकि अभी तक बारिश नहीं पड़ी है दिल्ली में। इस मौसम में कई बार ऐसा हुआ है कि जब दिल्ली में मानसून के आगमन को लेकर मौसम विभाग की ओर से की गई भविष्यवाणी गलत साबित हुई है। आईएमडी ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून को दिल्ली सहित उत्तर भारत में 10 जुलाई तक दस्तक देना था, लेकिन रविवार शाम तक ऐसा नहीं हुआ। आईएमडी के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्र ने बताया कि दिल्ली के ऊपर मानसून के सक्रिय होने की अनुकूल परिस्थितियां हैं, क्योंकि पूर्वी हवाओं की वजह से हवा में नमी काफी बढ़ गई है। उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि निम्न दबाव का क्षेत्र बनाने से भी मानसून को गति मिलेगी। दिल्ली में मुंडका थाना क्षेत्र से टिकरी कला पीवीसी मार्केट में रविवार रात अचानक आग लग गई। आग लगने से मार्केट के एक बड़े प्लॉट में ये आग लगी थी, बता दें, और लाखों का नुकसान आग लगने से हुआ है। बता दें, यहाँ खुले में प्लास्टिक का ढेर रखा हुआ था जिसमें आग लग गई और ढेर में लगी आग ने देखते ही देखते बड़ा रूप ले लिया। अग्निशमन विभाग की ओर से आग पर काबू पा लिया गया। एक के बाद एक दमकल की तिरालीस गाड़ियां मौके पर भेजी गई। करीब 200 अग्निशमन कर्मी भी आग बुझाने का प्रयास करते रहे। अग्निशमन विभाग के निदेशक अतुल गर्ग ने बताया कि पौने नौ बजे आग लगने की सूचना मिली थी। तत्काल मौके पर पहुंचकर दमकल कर्मियों ने बचाव कार्य शुरू कर दिया था। हालांकि अभी तक किसी के हताहत होने की कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है। मौके पर दमकल गाड़ियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही थी। करीब 200 दमकल कर्मी आग पर काबू पाने के प्रयास में जुटे हुए थे। तेज हवा की वजह से आग को काबू करने में काफी दिक्कत आ रही थी।
प्रकृति प्रेमियों के लिए एक अच्छी खबर है। बता दें, केदारनाथ में स्थापित ब्रह्म वाटिका में ब्रह्म कमल खिलना शुरू हो गया है, जबकि कई पौधों पर इस सप्ताह में और भी ब्रह्म कमल खिल जाएंगे। आपको बता दें कि साल 2017 में पुलिस ने केदारपुरी में ब्रह्म कमल उगाने की पहल की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के केदारनाथ पुनर्निर्माण ड्रीम प्रोजेक्ट में ब्रह्म वाटिका भी शामिल है। श्रीनगर गढ़वाल संयुक्त अस्पताल में तब हंगामा हो गया जब आशा कार्यकर्ताओं ने अस्पताल प्रबंधन पर बदसलूकी करने का आरोप लगाया। कार्यकर्ताओं का कहना था कि वो अस्पताल के हेल्प डेस्क पर अपना काम कर रही थी, तभी अस्पताल का एक कर्मी उनके साथ अपशब्दों का प्रयोग करने लगा। उन्हें हेल्प डेस्क से बाहर जाने की बात कहने लगा, जिससे गुस्साई आशाओं ने अस्पताल में कार्य बहिष्कार शुरू कर दिया और मांग की है कि संबंधित कर्मी उनसे लिखित में माफी मांगे, नहीं तो सभी आशाएं आंदोलन करेंगी। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.